अन्ना, क्रिस्टोफ, स्वेन और ओलाफ आखिरकार elsa के बर्फ महल में पहुँचते हैं। अन्ना elsa को एरेंडेल लौटने और सर्दी को खत्म करने के लिए मनाने की कोशिश करती है, लेकिन elsa को डर है कि वह सिर्फ हालात को और खराब करेगी। घबराहट के एक पल में elsa गलती से अन्ना के दिल में बर्फ के धमाके से वार करती है, जो बचपन में उसके द्वारा किए गए घाव से भी ज्यादा खतरनाक होता है। भयभीत होकर elsa मार्शमैलो नामक एक विशाल बर्फ राक्षस बनाती है ताकि अन्ना और उसके दोस्तों को वहां से जाने के लिए मजबूर किया जा सके। क्रिस्टोफ को पता चलता है कि अन्ना के बाल सफेद हो रहे हैं, जो जादू के खतरनाक प्रभाव को दर्शाता है, और उसे ट्रोल्स के पास ले जाता है, जो समझाते हैं कि सिर्फ सच्चे प्यार का काम ही अन्ना के जमे हुए दिल को पिघला सकता है। हंस के सच्चे प्यार के चुंबन से उसे बचाने का विश्वास करते हुए क्रिस्टोफ अन्ना को वापस महल में लाने के लिए दौड़ता है। हालांकि जब अन्ना हंस के पास पहुंचती है तो वह बताता है कि वह उससे प्यार नहीं करता और केवल राज्य पर नियंत्रण पाने के लिए उससे शादी करना चाहता था। वह उसे जमने के लिए छोड़ देता है और elsa को मारने का प्रयास करता है, जिसे पकड़ लिया गया है और वापस एरेंडेल लाया गया है। क्रिस्टोफ अन्ना के लिए अपनी भावनाओं को महसूस करते हुए उसे बचाने के लिए वापस दौड़ता है। लेकिन जब अन्ना देखती है कि हंस अपनी तलवार से elsa पर हमला करने वाला है, तो वह अपनी बहन की रक्षा करने के लिए आगे आती है और वार को रोकने के लिए समय रहते जम जाती है। elsa तबाह होकर अन्ना के जमे हुए रूप को गले लगाती है। चमत्कारिक रूप से अन्ना पिघलना शुरू हो जाती है, क्योंकि elsa के लिए उसका बलिदान सच्चे प्यार का कार्य था। यह रहस्योद्घाटन elsa को यह समझने में मदद करता है कि प्यार उसकी शक्तियों को नियंत्रित करने की कुंजी है और वह एरेंडेल से सर्दी हटा देती है। elsa और अन्ना में सुलह हो जाती है और हंस को अपमानित होकर उसके राज्य में वापस भेज दिया जाता है। क्रिस्टोफ और अन्ना एक नए रिश्ते की शुरुआत करते हैं, जबकि elsa रानी के रूप में अपनी भूमिका को स्वीकार करती है, प्यार और आत्मविश्वास के साथ शासन करती है। दोनों बहनें पहले से कहीं ज्यादा करीब आ जाती हैं और एरेंडेल अपने गर्म, खुशहाल राज्य में लौट आती है।